हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी का SHUBHAM CLASSES पर सभी बच्चों का मैं स्वागत करता हूं। आज हम डिस्कस करेंगे class 12th Mathematics में जो लघु उत्तरीय प्रश्नों की जो सीरीज चल रही है बच्चों, जो 5 नंबर के सवाल पूछे जाते हैं, पूरे चैप्टर 1 से लेकर 13 तक कहीं से भी सवाल हो सकते हैं। आज उसका चौथा दिन है। अभी तक तीनों भाग डे 1, डे 2, डे 3 जिन बच्चों ने नहीं देखा है जाके देखें। इसी सीरीज में जो क्वेश्चन हम कर रहे हैं, 8 क्वेश्चन कर चुके हैं, आज नौवां क्वेश्चन करेंगे। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी 2021 का जो पेपर बनेगा देख लीजिएगा, किसी न किसी सेट में जरूर होगा। इवन हम कह सकते हैं कि पूरे सेट में हो सकता है, बहुत ज़्यादा चांसेस है सवालों, इस तरह के सवाल आने के। ठीक है, आपकी होली कैसी रही सभी बच्चे कमेंट करके बताएं। किसी प्रकार की कोई दुर्घटना, कोई इसी प्रकार की कोई क्षति, कोई हानि, और होली में जो कभी-कभी जो हो जाता है चीज़ें ऊंच नीच, वैसा तो नहीं ना हुआ, सब कुछ अच्छे से हो गया? सभी बच्चे कमेंट करके बताएं। और देखिए, हमने जिस, अ, रंग लगा है मेरे शर्ट पे, अभी मैं चाह रहा हूँ कि अभी रंग उतरे ना, तुरंत उतर जाएगा तो कैसे पता चलेगा भाई कि होली थी कल। आइए हम फिर से वही जोश वही जुनून के साथ फिर से शुरुआत करते हैं जहाँ से हमने ख़त्म किया था, एक दिन का रेस्ट लेते हुए सभी को। अब जो है, अब जो काम करना है बच्चा ना, अब जो चीज़ें हम बता रहे हैं आप प्लीज़ करिए, नहीं तो बहुत मुश्किल पड़ जाएगी, क्योंकि 8 या 7-8 मई से संभवतः एग्ज़ाम होंगे। ठीक है, टाइम टेबल आज 29-30 है, एक दो दिन में आ जाएगा, वो क्लियर हो जाएगा। छुट्टी की वजह से थोड़ा सा टाइम टेबल में दिक्कत हुआ है, ठीक है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे चलिए कंप्यूटर महोदय, पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, ये पहला क्वेश्चन दिख रहा है। ये क्वेश्चन कितना बार पूछा गया 2018 में, 2018, 19, 20 वाले क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। एक फंक्शन का दूसरे फंक्शन के सापेक्ष अवकलन ज्ञात करना है, इस तरह के सवाल हमने भौकाल सीरीज में भी कराया हुआ है, लेकिन जितना बार आएगा उतना बार कराएंगे क्योंकि इस तरह के सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी कि एक फंक्शन का अभी तक जो हम अवकलन कर रहे थे, अवकलन के सवाल, उसमें y एक तरफ था, दूसरे तरफ x था, dy by D x ज्ञात कर ले रहे थे। लेकिन एक फंक्शन का दूसरे फंक्शन का सापेक्ष दिमाग में बैठा लीजिए, इससे बड़ा आपको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगा। Syllabus ऑलरेडी कम हो चुका है, आपका रिवीजन कई बार हम करा चुके हैं, सवालों को रिपीट कराने थे। इस तरह के सवाल को हल करने के लिए क्या करते हैं बच्चा, अगर देखा जाए तो इस फंक्शन को u मानेंगे, देखिए माना, इसको आप मान लीजिएगा u, देखिए कैसे सॉल्व कर रहे हैं, टेन इनवर्स यहाँ पे टू एक्स अपान में वन माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है, मेरे साथ सॉल्व करिए। एवं वीडियो पसंद आ रहा है बच्चा, वीडियो अब देखिए होली होली ठीक है बीत गया, पर इससे ज़्यादा आप नुकसान नहीं करेंगे, हम कंटिन्यूटी बनाए रखेंगे और ज़्यादा समय नहीं, हमको पता है अभी भी आप लोग को बहुत लोगों को जमाई आ रही होगी, ठीक है, लेकिन हम तो पढ़ाएंगे भाई, जो बच्चे रेगुलर रहेंगे उनका कभी नुकसान नहीं होगा।
इसको u मान लिए, इसको v मान लिए फ़ंक्शन को, यानी कि हमको लिटरली जो बताना है देखा जाए तो d u by d v, जिसके सापेक्ष बताना है फ़ंक्शन हमेशा नीचे रहेगा, और जिस फ़ंक्शन का बताना है इस फ़ंक्शन के सापेक्ष बताना है इस फ़ंक्शन का अवकलन डेरिवेटिव, ठीक है। तो ये d u by d v, d u by d v देखा जाए तो एक तरह से देखा जाए तो ये फ़ंक्शन x का है, तो अगर लिटरली देखा जाए तो ये d u by d x निकलेगा, अपान में जो v है फ़ंक्शन है x का, तो इसका निकलेगा d u by d x, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट है। कुल मिला के ये जो फ़ंक्शन है u, इसका डेरिवेटिव निकालिए x के सापेक्ष, जो फ़ंक्शन v है x का फ़ंक्शन है इसका निकालिए d u by d x, और यहीं पर रख देंगे तो हमारा निकल जाएगा d u by d v. और u क्या है, ये फ़ंक्शन है, v क्या है हमारा ये है, यानी एक फ़ंक्शन का दूसरे फ़ंक्शन के सापेक्ष अवकलन हो गया। और ये सवाल पाँच नंबर में कई बार पूछा गया, ठीक है। चलिए इस तरह के सवालों को हल क्या करते हैं, कैसे करेंगे देखिएगा। और सबसे पहली बात, एक हज़ार इक्यावन लाइक आप नहीं कर रहे हैं, बीच में दिक्कत हो जाएगी आपको, ठीक है। एक हज़ार इक्यावन लाइक करिए भाई। एक बच्चे ने कमेंट किया, सर आपको गुस्सा नहीं आता कि आप बहुत कूल रहते हैं ऑल टाइम, कभी भी आप इरिटेट नहीं होते हैं, कभी झल्ला के नहीं बोलते हैं। हाँ, एक चीज़ मुझे बहुत गुस्सा आता है, बच्चे जो अनाप शनाप कमेंट करते हैं और वही सवाल पूछते हैं दोबारा जो हम कई बार बता चुके हैं, वो खोजना नहीं चाहते हैं, ठीक है। देखिए इसमें क्या करते हैं, बाहर टेन इनवर्स है, अंदर ये जो फंक्शन एक्स है ऐसा कुछ करें ताकि टेन का बन जाए। देखिएगा क्या होगा इसमें, आप इसको समीकरण नंबर एक दे दीजिए, इसको आप समीकरण नंबर एक एवं इसको आप समीकरण नंबर दो दे दीजिए, ठीक है। तो समीकरण नंबर एक में देखिएगा, समीकरण नंबर एक में सॉल्यूशन अपने कॉपी भी करिए। समीकरण नंबर एक में वीडियो पसंद आ रहा है एक हज़ार इक्यावन लाइक, और सारे बच्चे कमेंट करके करें कि कैसी होली गई है। समीकरण नंबर एक में x को जब आप टेन थीटा मानेंगे ना बच्चा, जहाँ जहाँ यानी अंदर में, ठीक है, तो ये हमारा हो जाएगा बाहर। देखिएगा क्या होना है, बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन उनके लिए जो करके गए हैं, सवाल एक बार दो बार करके गए हैं तो लग जाएगा। यहाँ पे टू टेन थीटा, आज थोड़ा सा ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। वन माइनस जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ हमने मान लिया ये। ये जो अंदर बना है ये टेन टू थीटा का फार्मूला होता है, टेन टू थीटा का formula two tan theta upon में one minus tan square theta, ठीक है। देखिएगा you equal to यहाँ पे बच्चा हो गया टेन इनवर्स ब्रैकेट में टेन टू थीटा, ठीक है। टेन इनवर्स टेन कट गया, क्या बचा टू थीटा। थीटा हमने क्या मानते हैं यहाँ पे देखिए, इसको स्टार इक्वेशन मान लीजिएगा, यानी कि फंक्शन तो हमारा थीटा में नहीं एक्स में ही होना चाहिए अपनी सुविधा के लिए। कि तो यहाँ से जो थीटा निकलेगा टेन को इधर भेजेंगे तो टेन इनवर्स एक्स हो जाएगा। अगर आपको ना समझ में आ रहा है तो ऐसे कर लीजिए, Tan theta equal to x, कोई दिक्कत? अब नहीं समझें तो कभी नहीं समझेंगे, पूरी ज़िंदगी में नहीं समझेंगे, बता रहे हैं, ठीक है। समझने का थोड़ा प्रयास करिए भाई, अपने अंदर थोड़ा हौसला लाइए। और जो बच्चे अभी सोच रहे हैं कि मैं तो कुछ नहीं कर सकता हूँ, एक चीज़ हम आपको बता देते हैं, जो इंसान कुछ नहीं कर सकता है कम से कम वो प्रयास कर सकता है। आप प्रयास करिए, कोशिश करिए कि हम जो है सीखें, हम बोर्ड एग्जाम में अच्छा नंबर लाएं। थीटा यहाँ पर रोकेंगे तो टेन को उधर भेजेंगे तो थीटा is equal to क्या हो जाएगा बच्चा, टेन इनवर्स एक्स, ठीक है। यानी जो यहाँ पे थीटा है वो कुछ नहीं है, टेन इनवर्स एक्स है, ठीक है, टेन इनवर्स एक्स। यानी कि u को, u को हम क्या कर देंगे, डेरिवेटिव x के सापेक्ष, समझ रहे हैं। U जो है टू टेन इनवर्स एक्स है, तो d u by d x करेंगे, x के सापेक्ष अवकलन करेंगे, टू जो का छः, और टेन इनवर्स एक्स का अवकलन बहुत आसान होता है, वन अपान में वन प्लस एक्स स्क्वायर, ये चीज़ हो गया। ये d u by d x निकल गया, इसको समीकरण नंबर तीन दे दीजिए। अब देखिए, अब आइए यहाँ पे v के पास, समझ में आया क्वेश्चन, इतना नोट कर लीजिए, ठीक है। D u by d x आगे समझ में इतना नोट कर लीजिए, फिर उसके आगे हम सॉल्व करते हैं। वीडियो पसंद आ रहा है एक हज़ार इक्यावन लाइक, इसके अलावा कुछ चीज़ हम नहीं मांगते आपसे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आपको डेली अब थोड़ा सा नंबर ऑफ क्वेश्चन बढ़ाएंगे, पचास साठ क्वेश्चन करा देंगे ना पाँच नंबर वाले, उसमें फंस जाएंगे सवाल, परेशान होने की जरूरत नहीं है। एलपीपी का भी क्वेश्चन कराएंगे, प्रायिकता भी एक दो तारीख को पढ़ा देंगे, ठीक है। चलिए आइए इसको आगे और सॉल्व करते हैं। चलिए समीकरण नंबर दो से बच्चा, ये जो v है इसमें भी देखिए साइन टू थीटा का फार्मूला एक होता है टू टेन थीटा अपान में one plus tan square theta, वही चीज़ यहाँ पे बनेगा। फिर से आपको समीकरण नंबर दो में देखिएगा, समीकरण नंबर दो में, दो में क्या करेंगे बच्चा, जहाँ पे x है फिर से क्या करेंगे, टेन थीटा मानेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो v है, v हमारा हो जाएगा, समझिएगा एक बार समझ लेंगे काम बन जाएगा। इस तरह से सवाल और भी पूछे जाते हैं, बदल देगा, ठीक है। ये फंक्शन आपस में बदलते रहते हैं, एक फंक्शन का दूसरे फंक्शन के सापेक्ष कैसे अवकलन होता है ये सीखना हमें। टू टेन थीटा, ठीक है, अपान में one plus tan square theta, ठीक है। ये साइन टू थीटा का फार्मूला है। मेन चीज़ है ये प्रतिस्थापन, साइन इनवर्स ये हो गया बच्चा फार्मूला साइन टू थीटा का, और ये साइन इनवर्स साइन कट गया तो फाइनली बचा टू थीटा। यहाँ से थीटा निकालेंगे, थीटा के वैल्यू तो टेन इनवर्स एक्स आएगा, ठीक है। तो v हमारा जो हो गया two tan inverse x, v अगर हमारा टू टेन इनवर्स एक्स है तो हमारा d by D x क्या आएगा, अपनी कॉपी में आ-, आगे से करिएगा, पन्ना पलट दीजिएगा, ये नहीं कि हम जैसे जैसे कर रहे हैं टेढ़ा मेढ़ा वहाँ करें। आप ये समझिए कि आपका नीचे से चल रहा है, ठीक है। टू टेन इनवर्स एक्स का फिर से अवकलन बच्चा बहुत आसान है, वन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। ये समीकरण नंबर हो गया चार।
देखिए हमने निकाला था d u by d x, d v by d x, और हमको बताना था d u by d v, ठीक है। यू क्या है, ये फंक्शन है, v क्या है, ये फंक्शन है, जिसके सापेक्ष बताना है वो नीचे रहेगा। तो कहीं ना कहीं आ गया है d u by d x अपान में d v by d x, हो गया। कितना आसान क्वेश्चन है। D u by d x देखिए टू अपान में one plus x square, two upon में one plus x square divide by जो d v by d x है समीकरण नंबर चार से टू अपान में वन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। अंश और हर समान बच्चा कट जाएगा, वन आ जाएगा। खोदा पहाड़ निकली चूही चूहिया, मतलब इतना बड़ा फंक्शन, एक फंक्शन का दूसरे फंक्शन के सापेक्ष अवकलन करना और आंसर आ रहा है, ठीक है। तो फाइनली जो d u by d v आया बच्चा वो वन आया, ठीक है, हो गया आंसर, क्लियर हुआ। तो इसको यू मानेंगे, इसको यू मानेंगे, और जिसके सापेक्ष बताना है वो फंक्शन हमेशा नीचे रहेगा। क्लियर हुआ, कोई दिक्कत परेशानी हैरानी नहीं होना चाहिए। आइए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, ज़्यादा समय नहीं लेंगे, बार बार कहना ठीक नहीं होता है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, चलिए दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन कंप्यूटर महोदय दिखाया जाए आपके सामने। दूसरा क्वेश्चन, आज का दूसरा क्वेश्चन है। वैसे ही जो सीरीज चल रही है उसका दसवां क्वेश्चन है, दसवां नहीं पहले दिन भी दो क्वेश्चन कराए थे एलपीपी का, लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम का। देखा जाए तो बारह क्वेश्चन कम कम क्वेश्चन करा रहे हैं, अभी स्पीड बढ़ जाएगी, परेशान होने की जरूरत नहीं है। त्यौहार था दो दिन तो काफ़ी हम, हमें लगा कि ज़्यादा लेंदी क्वेश्चन कराना भी ठीक नहीं है, ठीक ना। थोड़ा सा एक दो दिन रेस्ट ले लीजिए, कम कम पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है। हम स्पीड बढ़ा देंगे, एक दिन में पंद्रह बीस क्वेश्चन भी सॉल्व करने की क्षमता रखते हैं, अगर आप पढ़ने की रखते हैं क्षमता। ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया है, 2021 में आने का संभावना है। कुछ नहीं करना है, इस फंक्शन का इसके सापेक्ष अवकलन करना है, इसको मानना है you, already आप इसको यू मानना है, इसको मानना है v, ठीक है। इसको आप u मान लीजिएगा सॉल्यूशन में, और ठीक है, और इसको मान लीजिएगा v, फिर से वही काम करना है d u by d v, ठीक है। तो d u by d v बताने के लिए d u by d x निकालना पड़ेगा, अपान में जो v है वो d v by d x, ठीक है, ये चीज़ करना। इसमें भी x equal to tan theta ही मानेंगे, और कॉस टू थीटा का फार्मूला बनता है, पहले पे तो कोई दिक्कत नहीं है, ये भी फार्मूला होता है, थोड़ा कम यूज होता है इसलिए दिमाग में नहीं इतना रहता है। One minus tan square theta one plus tan square theta, ठीक है, यही चीज़ आएगा। यहाँ पे मानेंगे x equal to tan theta ना, x equal to tan theta, तो ये बात बनेगी, ठीक है। तो कॉस टू थीटा का बाहर कॉस इनवर्स से कॉस कट जाएगा टू थीटा, फाइनली इसका आंसर भी वन ही आएगा। दोनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको कर लीजिएगा, बहुत आसानी से आपको समझ में आएगा। बहुत से बुक में जो है इसको वाई वन मानता है, ठीक है, इसको वाई वन मानता है, इसको वाई टू मानता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। हम जो बता रहे हैं वो दिमाग में एक पैटर्न बैठा लेना चाहिए, मुझे यही करना है। तो इसका मतलब अब जो बताना है हमें वो बताना है डी वाई वन अपान में डी वाई टू। किसका किसके सापेक्ष पूछ रहा है ये भी इंपॉर्टेंट है। इस फंक्शन का इसके सापेक्ष पूछेगा तो ये नीचे रहेगा, ठीक है, तब यहाँ पे डी वाई टू अपान में डी वाई वन हो जाएगा, ये भी ध्यान दीजिएगा। किस फंक्शन का किसके सापेक्ष पूछ रहा है, इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिएगा प्लीज़। वन आंसर आएगा, सभी लोग आंसर नोट कर लिए, वन आएगा। चलिए आइए, क्वेश्चन नंबर दस हो गया। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां बच्चों, बहुत बच्चों का कमेंट था कि सर आपने जो पचास क्वेश्चन दिए थे करने के लिए, देखिए उसमें कहीं ना कहीं क्वेश्चन है इंक्लूडेड, कुछ वो क्वेश्चन होंगे, कुछ बाहर से होंगे, तो कुल मिला के आपको जो भी चीज़ें कराई जा रही हैं वो बहुत परफेक्ट है बोर्ड एग्जाम 2021 के लिए। चलिए कंप्यूटर में तीसरा क्वेश्चन दिखाया जाए बच्चों को। तीसरा क्वेश्चन रहा आपके सामने, ये क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कॉपी पर नोट कर लीजिए, समझ लीजिए आपके बुक का ही सवाल है, कई बार पूछा गया है 2011, 2019, 2020 में। ये सवाल आखिर में बोर्ड एग्जाम में क्यों पूछा जाता है और इसके पीछे क्या कारण है, इसकी खासियत क्या है इस क्वेश्चन की, ये ऐसे नहीं लगेगा जितना आसानी से दिख रहा है। कभी-कभी क्या होता है कि हर बार हम लोग क्या कर रहे हैं कि d y by d x ज्ञात कर रहे हैं, ठीक है, यानी फंक्शन जब y जो फंक्शन होता है x का, जो फंक्शन जिसका होता है, अगर कोई फंक्शन y है x का फंक्शन है तो x के सापेक्ष अवकलन होता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि बहुत कम ऐसे मिलते हैं जिसमें d x by d y निकालते हैं, यानी किसी फंक्शन x का y के सापेक्ष अवकलन। तो इस क्वेश्चन में यही काम करना है और ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। हमें दिया है बच्चा cos y equal to x into cos a plus y, paper दे के आइएगा, हम आपको दिखाएंगे कि ये सवाल आया हुआ है। हंड्रेड परसेंट किसी न किसी सेट में ज़रूर होगा, मैं मानता हूँ हर सेट में नहीं होगा, लेकिन किसी न किसी सेट में होगा। और कोई सेट कहाँ पे चला जाएगा, किस ज़िले में चला जाएगा, इस बात की मैं गारंटी नहीं लेता हूँ, लेकिन इस बात की गारंटी लेता हूँ कि सवाल ज़रूर कहीं ना कहीं आपको दिखेगा, ठीक है। चलिए ये जो है हमें प्रूफ करना है cos square a plus y upon में साइन ए, ए हमारा कांस्टेंट है, ये बात समझ लीजिए। चलिए आइए, यहाँ पे क्या है, y को सेपरेट करना बड़ा मुश्किल काम है। क्यों? क्योंकि एंगल में, एंगल में से आप नहीं निकाल सकते, किसी के मुंह में से निवाला नहीं निकाला जा सकता है। बाहर है छीन सकते हैं, थाली में खाना है छीन सकते हैं, बाहर है लेकिन किसी के पेट में चला गया तो थोड़ा निकाल पाएंगे। उसी तरह से कॉस वाई है, समझिए कि ये इसके पेट में है खाना, कॉस ए प्लस वाई इसके एंगल से नहीं निकाल सकते आप वाई को, ठीक है। एक्स दिख रहा है बाहर तो एक्स को ही अलगिया दिया जाए कॉस वाई अपान में यहाँ पे कॉस ए प्लस वाई, समझिएगा, ठीक है। अब थोड़ा होली का जो रंग अब उतरना चाहिए धीरे धीरे, और अब जो रंग है वो बोर्ड एग्ज़ाम 2021 का अब चढ़ना चाहिए, उसका बहुत लोगों को सोच सोच के तबीयत खराब हो जाता है, ठीक है, अरे अब क्या करें, और होता है एग्ज़ाम फीवर जिसको बोलते हैं, बहुत लोग हैंडल नहीं कर पाते हैं। एक्स को पहले लिख लीजिए, थोड़ा सा अच्छा लगे, कॉस वाई अपान में, ठीक है, कॉस ए प्लस वाई। अब फंक्शन जो x है वो देखा जाए तो y का है, राइट हैंड साइड में पूरा y है, ए कांस्टेंट है, उससे कोई परेशानी नहीं होगी। जैसे हम किसी फंक्शन का x के सापेक्ष अवकलन करते हैं, डेरिवेटिव करते हैं, उसी तरह से किसी फंक्शन का y के सापेक्ष भी कर सकते हैं। यानी ये जो निकालेंगे d x by d y, हमको बताना है d y by d x, तो आप कहेंगे कि सर ये d x by d y क्यों निकालना है, बाद में पलट देंगे, क्या दिक्कत है। D x by d y जो आएगा उसको पलट देंगे, d y by d x आ जाएगा, ठीक है। अंश अपान में हर क्या रूल होता है, ये जो नीचे नीचे वाला फंक्शन है ज्यों का त्यों, क्लियर क्लियर हुआ d y by d x, यहाँ पे हो जाएगा cos y minus d y by d x. अब जो फंक्शन नीचे है उसका अवकलन होगा cos a plus y into cos y, clear हुआ। और जो नीचे फंक्शन होता है बच्चा उसका स्क्वायर होता है, जो कि देखिए वहां पे लाना है स्क्वायर, यानी कॉस ए प्लस वाई इसका स्क्वायर। अवकलन इसका कर देते हैं, इसका अवकलन कर देते हैं, बात बन जाएगी। समझिएगा क्वेश्चन क्यों पूछा गया पाँच नंबर में, बहुत इजी क्वेश्चन करके गए हैं, आपको दो मिनट लगेगा, वो दो मिनट में आप पाँच नंबर अपना बना लेंगे, ठीक है। नहीं करके गए हैं परेशान हो जाएंगे। क्लियर हुआ? सवालों को इसीलिए बार बार अभ्यास करना ज़रूरी है। Cos A plus y, cos y का जो अवकलन होता है बच्चा माइनस साइन वाई होगा, ठीक है। कॉस ए प्लस वाई इसका जो अवकलन होगा माइनस साइन वाई होगा, ध्यान दीजिएगा। अब देखिए जो आप मिस्टेक करेंगे वो क्या करेंगे कि अभी तक कॉस वाई का आपने अवकलन किया माइनस साइन वाई और वाई का फिर से बच्चा कर देगा d y by d x. ये नहीं करना है क्योंकि यहाँ पे डेरिवेटिव वाई के सापेक्ष हो रहा है। देखिए तो जैसे y अगर यही ये y equal to cos x upon में कॉस ए प्लस एक्स होता है तो बड़ा आसानी से हो जाता है, प्रैक्टिस हो गया ना, दिमाग में बैठ जाता है। चलिए यहाँ पे कॉस ए प्लस वाई का जो अवकलन होगा, यहाँ पे माइनस कॉस वाई, ये minus cos A plus y sine होगा ना, साइन ए प्लस वाई। एक बार देख लें कॉर्नर तक दिख रहा है ना, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया। तीसरा, आज का तीसरा क्वेश्चन वैसे करा हुआ क्वेश्चन, बहुत तगड़ा क्वेश्चन। इसके बाद एक, इसके बाद वाला जो क्वेश्चन होगा और बेहतरीन होगा। अपान में देखिएगा cos square A plus y, ठीक है। चलिए डी एक्स अपने कॉपी में आगे से करते जाइए, एक हज़ार इक्यावन लाइक करना ही करना है, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। बेहतरीन तैयारी हो जाएगी आपकी, परेशान होने की जरूरत नहीं है। कॉस ए, ये माइनस यहाँ पे बच्चा, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। प्लस वाले को पहले लिख लीजिए, sine A plus y into cos y minus cos cos A plus y into sine y, ठीक है। और जो नीचे है वो तो चलता ही जाएगा square, cos square A plus y, ठीक है। ये समझ में आ रहा है ना, ये चीज़ आया, इसमें कोई दिक्कत नहीं, आगे नोट कर लीजिए अपने कॉपी में, आगे से करिए। हम तो भले इधर उधर लिख रहे हैं, इसमें क्या दिक्कत क्या है, ठीक है। ऊपर कुछ फार्मूला दिख रहा है बच्चा, sine A into cos B minus cos A into sine B. अगर इस फार्मूले से आप परिचित हैं, sine A into cos B minus cos A into sine B, तो साइन ए माइनस बी का फार्मूला है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, d x by d y, ये बच्चा साइन ए माइनस बी का फार्मूला है, ए के जगह ए प्लस वाई है और यहाँ पे ये है, नहीं बी के जगह वाई है, अपान में जो नीचे है बच्चा, एक क्वेश्चन करके जाइएगा, मेरा दोष मत दीजिएगा सर आपने नहीं बताया। ए, ए के जगह हमारा है ए प्लस वाई और बी के जगह है हमारा वाई, ठीक है। तो sine A minus B clear हुआ, ये क्या है, plus Y minus Y cut गया, तो फाइनली क्या आया, d x by d y, यहाँ पे हो गया बच्चा साइन ए अपान में। कितना अच्छा क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है ए प्लस वाई। इसको क्या कर देना है, d y by d x पलट देना है। देखिए cos square A plus y upon में साइन ए, यही तो लाना था ना, यही लाना था, आ गया कि नहीं। तो आप x के सापेक्ष अवकलन करना, डेरिवेटिव करना खूब आपकी प्रैक्टिस हुई है, लेकिन अगर हम कह दें कि y के सापेक्ष करिए तो थोड़ा सा माइंड डिस्टर्ब हो जाता है, क्योंकि अभी तक आपका जो अभ्यास है वो x के सापेक्ष अवकलन करने का है, ठीक है। वैसे ही वो होता है फंक्शन y के सापेक्ष जैसे x के सापेक्ष होता है, लेकिन हमारा जो दिमाग है वो सेट हो गया है कि हमें x के सापेक्ष ही डेरिवेटिव करना है, क्लियर हुआ। और ये क्वेश्चन इसीलिए इंपॉर्टेंट बन जाता है और पूछने लायक है क्वेश्चन, ठीक है। अगर आप यहाँ पे x को सेपरेट नहीं कर पाएंगे तब ये क्वेश्चन इस जन्म में लगने से न रहा, बहुत प्रॉब्लम होगा, लग जाएगा, काफ़ी काफ़ी प्रॉब्लम होगी और आपका समय ज़ाया होगा, ठीक है। चलिए आइए आज का चौथा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन वैसे बारहवां, चलिए क्वेश्चन नंबर बारहवां, वैसे तो आज का चौथा क्वेश्चन है और काफ़ी क्वेश्चन करेंगे आज, परेशान होने की जरूरत नहीं है, अच्छे से करेंगे। यहाँ पे देखिए फंक्शन क्वेश्चन नंबर बारहवां कंप्यूटर में होता दिखाया जाए, आपके सामने रहा ये क्वेश्चन। ये क्वेश्चन क्यों पूछा जाएगा आपसे, उसका कारण हम बताएंगे, और ये सवाल बोर्ड एग्जाम में आने लायक है, वो क्यों आएगा देखिएगा। पहली बात कि ये आप रूल जाते हैं कि नहीं, अंश अपान में हर के रूप में होता है फंक्शन, तो उसका अवकलन कैसे होता है, एक छोटी सी बात हुई, अगर आपको जानकारी है तो आप कर ले जाएंगे, नहीं जानकारी है तो चुपचाप बैठे रहिएगा, देखिएगा। यू बटा में भी के रूप में होता है, अंश बटा में हर के रूप में होता है, तो नीचे वाला फंक्शन जो कहते हैं ऊपर वाले फंक्शन का अवकलन माइनस लगा के जो अब जो ऊपर वाला फंक्शन वो ज्यों का त्यों रहेगा, नीचे वाले फंक्शन का अवकलन होगा, डिफ्रेंसिएशन होगा, और जो नीचे फंक्शन है यानी न्यूमरेटर अपान में डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर बोलते हैं, सीबीएसई बोर्ड के बच्चे देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। पहली बात ये रूल है, आपको पता है कि नहीं। दूसरा चीज़ कि d y by d x आप sine inverse, sine inverse x का अवकलन पता है कि नहीं, अगर नहीं पता है तभी आप चुपचाप बैठे रहेंगे, ये होता है, ठीक है। ये बात आपको पता है कि नहीं कि साइन इनवर्स एक्स का अवकलन ये होता है। दूसरी बात कि d y by d x of under root x का जो अवकलन होता है वो हम कई बार बताएं one by two under root x होता है, ठीक है। और चेन रूल आप जानते हैं कि नहीं, अगर यहाँ पे अंडर रूट एक्स है तो वन अपान में one by two under root x होता है अवकलन, लेकिन अगर d y by d x, देखिए सवाल क्यों पूछा जाएगा, अगर मान लीजिए यहाँ पे वन माइनस एक्स स्क्वायर हो तब कैसे अवकलन होगा। चेन रूल यानी कि श्रृंखला नियम भी आप जानते हैं कि नहीं, कैसे फंक्शन का अवकलन होता जाता है, ठीक है, सक्सेसिव डेरिवेटिव। यहाँ पे चलिए इतना नोट करिए पहले, सभी रूल सभी बच्चे नोट करें, तब आगे हम क्वेश्चन करते हैं। ये क्वेश्चन पाँच नंबर में पूछा गया है कई बार, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँचवा, चलिए बहुत बच्चों ने ट्राई कर लिया होगा। इस क्वेश्चन की खासियत क्या है अब आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर इसका अवकलन सिर्फ करने के लिए कह दें, सिर्फ इस, इसी का कि under root one minus x square, तो कितने बच्चे इसी को गलत कर देंगे। देखिएगा क्या, पहले जो अंडर रूट एक्स समझ के करना है कि अगर ये जो इसके अंदर वन माइनस एक्स स्क्वायर है इसको समझना है एक्स है, ठीक है। तो अगर एक्स होता तो इसका अवकलन one by two under root x होता, यानी एक्स की जगह वन माइनस एक्स स्क्वायर, और वन माइनस एक्स स्क्वायर का एक बार फिर से हो जाएगा, तो वन का अवकलन हो जाता है ज़ीरो क्योंकि कांस्टेंट नंबर है, और एक्स स्क्वायर का अवकलन हो जाएगा माइनस टू एक्स। ये सारी चीज़ें अगर आपको जानकारी है तो ये सवाल आप कर ले जाएंगे, अदरवाइज चुपचाप बैठ के देखेंगे। चलिए आइए करते हैं, इसका सॉल्यूशन करते हैं, और आसान है। देखिए अवकलन की जो क्वेश्चन है पाँच नंबर वाले, ना बहुत कठिन ना बहुत आसान, कुछ रूल्स रेगुलेशन फार्मूले आपको पता होना चाहिए, एकदम रूल सवाल नहीं होते हैं, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, एक हज़ार इक्यावन लाइक करिए भाई। और कुछ ऐसी बात है, टाइम टेबल आ जाएगा, एक दो दिन के अंदर में आ जाएगा जो नया टाइम टेबल होगा। तो आप समझिए कि 10-15 दिन हमको एक्स्ट्रा मिला है तो मुझे वो नुकसान नहीं करना है। आप जो पढ़ रहे थे पता चला वो भी ब्रेक हो गया, तो हमें कॉन्टिन्यूटी बना के रखना है। कम ही पढ़ेंगे, थोड़ा टाइम टेबल आ जाए, कम ही पढ़ेंगे लेकिन पढ़ते रहेंगे, ये सवाल है। देखिए अभी भी हम देखिए चार पाँच क्वेश्चन करा रहे हैं, अभी हमारा स्पीड बढ़ जाएगा थोड़ा सा, ठीक है। टाइम टेबल नया आने से एक होता है ना कि यार चलो अब नया आएगा तब पढ़ेंगे, तो ऐसा नहीं है, थोड़ा सा कम पढ़ेंगे लेकिन कॉन्टिन्यूटी होना चाहिए, मेन चीज़ है, ब्रेक नहीं होना चाहिए। देखिए यहाँ पे d y by d x करेंगे, वही प्रूफ करके लाना है। आर टी पी का मतलब होता है रिक्वायर्ड टू प्रूफ, सिद्ध करना है। One minus x square into d y by d x equal to x into y plus one. यहाँ पे वाई है, वाई का मतलब है यही चीज़ है, साइन इनवर्स अपान में under root one minus x square, वहाँ पे वो चीज़ आना चाहिए। यानी कहीं पे अगर ये चीज़ दिख गया, कहीं पे ये दिख गया, तो वहीं इसे वाई से रिप्लेस कर दिया जाएगा। इसको हम इक्वेशन नंबर वन दे देते हैं, ठीक है, इक्वेशन नंबर वन, ये हमें प्रूफ करना है। चलिए इसमें you by we वाला रूल लगाते हैं, इसको यू समझे इसको वी समझे, तो जो नीचे वाला फंक्शन है बच्चा वो ज्यों का त्यों होता है, ठीक है। यहाँ पे हो जाएगा d y by d x of sine inverse x, इसमें कोई दिक्कत? एग्जामिनर अगर आपने इतना भी कर दिया, एग्जामिनर तुरंत समझ जाएगा कि बच्चा का जो स्टेप है वो बिल्कुल सही है। इस बार क्या होगा बच्चा, साइन इनवर्स एक्स ज्यों का त्यों होगा, d y by d x of under root one minus x square होगा इस बार, ठीक है। और जो नीचे फंक्शन है यानी डिनोमिनेटर में हर में, उसका स्क्वायर हो जाता है under root one minus x square का स्क्वायर। कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं यूज़ की है, अभी अभी हमने रूल लिखवाया था, आपने नोट जरूर किया होगा, उसी बैठा दिए। D y by d x देखिए, d y by d x को कभी कभी वाई वन भी लिखते हैं या वाई डैश भी। <clears throat> साइन इनवर्स एक्स का अवकलन क्या होता है, अंडर रूट यहाँ पे one minus x square, sine inverse x का अवकलन अभी अभी लिखवाए हैं वन माइनस ये चीज़, ठीक है, माइनस साइन इनवर्स एक्स को कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है, उसको जो का त्यों रहने दीजिए। अभी इसका अवकलन बताए थे ना, क्या होगा, one by two under root one minus x square, one का अवकलन जीरो और एक्स स्क्वायर का टू एक्स। और जो नीचे फंक्शन है, ठीक है, अंडर रूट का स्क्वायर होता है बच्चा, ये पूरे पर अंडर रूट है, ध्यान दीजिएगा, तो ये फाइनली क्या हो जाएगा, वन माइनस एक्स स्क्वायर हट जाएगा ना। किसी भी अंडर रूट का स्क्वायर करते हैं तो अंडर रूट हट जाता है, simply one minus x square हो जाएगा। अब जो प्रूफ करना है ध्यान दीजिएगा कि d y by d x के साथ वन माइनस एक्स स्क्वायर है। जो प्रूफ करना होता है बच्चा उस पर नज़र होनी चाहिए हमेशा। ये पांचों जो क्वेश्चन हम करा रहे हैं आज बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ऐसा वैसा मत समझिएगा। सारे बच्चे कमेंट करें कि कैसा रहा होली उनका, और अपने आप को बहुत सतर्क रखना है, सही से रखना है, तबीयत ना ख़राब हो, क्योंकि बार बार बोलता है ना अपना, क्योंकि जो भी चीज़ें की जा सकती हैं बच्चा ना, जब स्वास्थ्य सही रहेगा तब, अदरवाइज़ कोई कितना भी बुद्धिमान हो अगर तबीयत ख़राब हो गई तो सारी बुद्धिमानी जो है निकल जाती है। One minus x square into d y by d x, ठीक है, ये तो कट जाएगा ना, तो ये वन हो जाएगा। ये वन माइनस एक्स स्क्वायर को इधर भेज दिए हैं, जो साइन इनवर्स है तो यहाँ से टू से टू कट जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया two x sine inverse x अपान में under root one minus x square, in two में है ना, ये माइनस माइनस प्लस हो गया, टू से टू कट गया, कट गया है, ठीक है। साइन इनवर्स एक्स अपान में ये जो चीज पता बचा हुआ है, ये जो देखिए ये क्या है, समीकरण नंबर एक से देखिए, ये देखिए साइन इनवर्स एक्स अपान में under root one minus x square, क्योंकि प्रूफ में कहीं पे साइन इनवर्स एक्स नहीं दिखना चाहिए, under root one minus x square नहीं है, यानी कि ये पूरा जो है यहाँ पे दिख रहा है ये वाई से रिप्लेस हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा one minus x square d y by d x, ठीक है बच्चा, ये वन है तो वन को क्या करेंगे, कुछ नहीं, ये एक्स तो रहने दीजिए और उसके बाद वाला जो टर्म है वो ये है, ठीक है। यहाँ पे प्लस प्लस आया था ना, ये प्लस था, ये माइनस माइनस प्लस हो गया था, यहाँ पे प्लस। क्या यही प्रूफ करना था क्या? देखिए कितना आसान क्वेश्चन है, यही प्रूफ करना था, one minus x square into d y by d x equal to x into y plus one. आपको इतना आसानी से दिख रहा है ना, अगर आप सवाल करके नहीं गए हैं और अचानक बोर्ड में आ गया तो चारों खाने चित हो जाएंगे। आपको अंडर रूट अंडर रूट देख के ऐसी डर लगता है, मुझे लगता है जहाँ अंडर रूट दिख गया वैसे आपके हाथ पांव फूलने लगे, ठीक है। जबकि अंडर रूट को हैंडल करना बहुत आसान है, बहुत अच्छा इंसान है ये, ठीक है, एकदम जेल में रहता है और कुछ ज़्यादा उछलता कूदता नहीं है, लेकिन इसको थोड़ा सा हैंडल करना आसान नहीं है, ठीक ना। यही चीज़ मेन है यहाँ पे, you by we वाला जो रूल लगा है, पूरा क्वेश्चन का जो पॉइंट, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहीं पे है, you by we का, ठीक है। समझ में आ गया। चौथा क्वेश्चन आज का चौथा है, वैसे बारहवां क्वेश्चन। आइए तेरहवां क्वेश्चन, आज का पांचवा क्वेश्चन देखिए। चलिए बच्चा आज का पांचवा क्वेश्चन, वैसे तो तेरहवां क्वेश्चन है। चलिए तेरहवां क्वेश्चन कंप्यूटर महोदय दिखाया जाए, आप तेरहवां क्वेश्चन आपके सामने रहा। ये कॉन्टिन्यूटी का क्वेश्चन है, सांतत्यता का क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है और इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं। आपको कम चांस है कि कोई फंक्शन दे दे और कहे कि लीजिए बच्चा इस पॉइंट पे आप चेक करिए कि फंक्शन कॉन्टिन्यूस है या कॉन्टिन्यूस नहीं है। उल्टा सवाल पूछता है, क्वेश्चन में बोल देता है कि देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है कि x इक्वल टू वन पे एक जो फंक्शन एफ एक्स सतत है तो ए और बी का मान बताइए। क्वेश्चन आपके सामने जो दिख रहा है, समझ में आ गया। क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्वेश्चन आपके बुक में मिल जाएगा, आपके विद्या क्वेश्चन बैंक में मिल जाएगा। विद्या क्वेश्चन बैंक से ही सॉल्व हम कराते हैं, या जो भी बुक होगा, जो भी क्वेश्चन बैंक होगा उसमें मिल जाएगा सवाल, ठीक है। चर्चित क्वेश्चन है और सवाल पूछा जाता है इस तरह से। कह रहा है कि फंक्शन जो है जब x का मान वन से बड़ा है तो फंक्शन हमारा three a x plus b है। जय कह रहा है कि जब x equal to one है, यानी एकदम exact x equal to one पे फंक्शन का मान ग्यारह है और x का मान जब वन से छोटा है तो function five a x minus two b है। तो जो फंक्शन का जो बिहेवियर चेंज कर रहा है, x इक्वल टू वन पे बोला है फंक्शन सतत है। सतत का मतलब कॉन्टिन्यूस इंग्लिश में बोलेंगे, ठीक है, कॉन्टिन्यूस है। तो जो फंक्शन कॉन्टिन्यूस होता है बच्चा, तो क्या चीज़ हमने बताया, जो भी बच्चे नहीं देखे हैं, चौवालीस नंबर का जो हिस्सा है हमने अवकलन को एक जगह रखा है। पहला ही लेक्चर आपको कॉन्टिन्यूटी का मिलेगा, चार पांच क्वेश्चन उसमें कराए हैं, बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, जाके देखिए, ठीक है। प्लेलिस्ट चेक करिए, चौवालीस नंबर का जो अवकलन समाकलन का हिस्सा है, पहले ही दिन है अवकलन समाकलन मिलेगा चौवालीस नंबर का, ठीक है। तो वहाँ पे कॉन्टिन्यूटी का है, वैसे भी हम यहाँ पे आपको डिस्कस कर दे रहे हैं। <clears throat> समझ में आ गया। हमारा जो x इक्वल टू वन पर यही पॉइंट हमारा c का काम करता है, यानी c इक्वल टू वन पे हमें कॉन्टिन्यूटी चेक करना है और कोई फंक्शन कॉन्टिन्यूस होता है किसी बिंदु पर, तो इसका मतलब कि लेफ्ट हैंड लिमिट यानी limit f c minus h, h tends to zero, ठीक है। Right hand limit, right hand limit की डिफिनीशन क्या है बच्चा, यानी फंक्शन का मान थोड़ा वन से बढ़ा देते हैं, यहाँ पे c प्लस एच है, limit h tends to zero और x इक्वल यानी c पर यहाँ पे c हमारा वन है, ठीक है। तो फंक्शन जो होता है जिस बिंदु पर हमें कॉन्टिन्यूटी चेक करना होता है उस पर फंक्शन का मान, यहाँ पे x इक्वल टू वन पे जो फंक्शन का मान है ग्यारह है, ये बराबर हो गया तीनों, ठीक है। तो इसको बोलते हैं फंक्शन हमारा क्या है, x इक्वल टू सी पे हमारा क्या है बच्चा, कॉन्टिन्यूस है। c हमारा अलग बात है कि वन है, इन जनरल हम समझ रहे हैं c बदल सकता है, टू हो सकता है, फाइव हो सकता है, के होता है, कोई भी कांस्टेंट नंबर हो सकता है, जीरो भी हो सकता है। वीडियो पसंद आ रहा है, वीडियो लाइक करिए, एक हज़ार इक्यावन लाइक, एक हज़ार हर वीडियो में पहुंचाइए भाई, इससे आप भले थक जाएं पर हम नहीं थकने वाले, आपको चलना है, मेरे साथ चलना है, ठीक है। यहाँ पर h क्या है, यानी जो c का मान, अ, वन है, तो हम चेक करते हैं कि फंक्शन का बिहेवियर थोड़ा सा, यानी वन में से कुछ घटा दें। जो h होता है बच्चा वो जीरो से बड़ा नंबर होता है और वन के बीच में होता है, बहुत छोटा होना चाहिए। लगभग लगभग h जो होता है कुछ इस तरह से नंबर होता है, zero point zero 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 one इस टाइप का। एकदम टेन टू जीरो का मतलब होता है कि लगभग लगभग जीरो, ठीक है। ये बताइए, अगर आप यहाँ पे सी वन है, वन में से कुछ भी घटाएंगे, बहुत बहुत माइन्यूट, बहुत लगभग लगभग जीरो के बराबर, उस पर हमें फंक्शन का बिहेवियर देखना है। और थोड़ा सा एक गियर आगे बढ़ा देते हैं, यानी वन में से हम कुछ थोड़ा सा बढ़ा के वैल्यू देखते हैं, one point one point zero zero one पे फंक्शन का बिहेवियर, तो वन से कम और वन से ज़्यादा पे और वन पर अगर तीनों मान बराबर आता है तो फंक्शन हमारा कहलाता है कॉन्टिन्यूअस। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन में कॉन्टिन्यूअस दे दिया है, एक्स इक्वल टू वन पे फंक्शन हमारा सतत है, तो फंक्शन बच्चा सतत है ना, इसको बोलते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट, ये बोलते हैं राइट हैंड लिमिट, ठीक है, क्लियर हुआ। तो पहले निकालते हैं राइट हैंड लिमिट, इजी है, ये निकालना ही पड़ेगा। सॉल्यूशन देखिए, सॉल्यूशन देखिए, हमें निकालना पड़ेगा राइट हैंड लिमिट। जो बच्चे अभी भी ज्वाइन कर लेंगे ना, कॉन्टिन्यूअस अगर वीडियो देखेंगे तो बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। क्लियर हुआ। Limit h tends to zero, सभी बच्चों को जोड़िए भाई, c plus H, हमारी जो डिफिनीशन है, अ, राइट हैंड लिमिट की, वो आर एच एस नहीं होगा बच्चा, राइट हैंड लिमिट होगा। यहाँ पे c जो है हमारा वन है, ध्यान दीजिएगा, c हमारा क्या है, वन है। तो यहाँ पे देख लीजिए limit h tends to zero, c की जगह वन रखिए, वन प्लस एच। अब देखिए यही हमारा x है पूरा, वन प्लस एच। ये फंक्शन, ये x, x का मान अगर वन से बड़ा है तो फंक्शन हमारा ये होगा। यहाँ पे बताइए अगर वन प्लस एच है, अगर वन में आप कुछ भी पॉजिटिव नंबर भले ही कितना क्यों ना छोटा हो, वन में कुछ भी अगर zero point zero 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 one जोड़ेंगे तो one point zero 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 one ही तो होगा, ये तो ग्रेटर देन वन होगा। यानी अगर वन में कुछ भी जोड़ेंगे, ये नंबर जो है ग्रेटर देन वन है। जो फंक्शन एफ एक्स, एक्स की जगह वन प्लस एच है जो कि वन से बड़ा है, यानी फंक्शन जब एक वन से बड़ा होगा तो उस समय three a x plus b होगा फंक्शन, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे समझ लीजिए, एक बार समझ लीजिए, तो फंक्शन हमारा क्या है, थ्री ए एक्स, एक्स हमारा ये होगा वन प्लस एच, ठीक है, वन प्लस एच यहाँ पे प्लस बी, ठीक है, यही चीज़ है मेन। अब देखिए उसमें कुछ एक्स वेक्स नहीं दिख रहा है, यहाँ पे ये चीज़ कर लीजिए three A plus three A H plus B. अब लिमिट रख दीजिए, एच टेंड्स टू ज़ीरो, यानी एच का मान लगभग लगभग जीरो है, रखते जीरो ही है लेकिन पढ़ते लगभग लगभग जीरो है। एच का मान कहाँ कहाँ एच है भाई, यहाँ पे जीरो रख देना है, ठीक है। तो ये हो गया थ्री ए प्लस बी, इसको समीकरण नंबर एक दे दीजिए, ठीक है। यानी फंक्शन का जो राइट हैंड लिमिट आया है वो आया है वन। अब निकालते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट, ठीक है। चलिए इतना नोट करिए फटाफट। अब निकालते हैं फंक्शन का, समझ आ गया ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं। थ्री ए प्लस बी आया, इसको मिटा देते हैं। फंक्शन का जो राइट हैंड लिमिट है, क्वेश्चन क्यों इंपॉर्टेंट है ये, थ्री ए प्लस बी आया है, right hand, right hand limit क्या आया बच्चा, थ्री ए प्लस बी, ठीक है। इसको समीकरण नंबर एक देते थे। अब निकालते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट, ठीक है। एल एच एल, इसकी जो डिफिनीशन है F C minus H, H tends to zero. C कभी कभी ज़ीरो भी होता है, सी ज़ीरो हो सकता है, ठीक है। सी हमारा क्या है, यहाँ पे वन है, जो हमारा जिस पे कॉन्टिन्यूटी चेक करना है वो वन है। यहाँ पे एक minute, F one minus H. Question देखिए, समझिए, एक क्वेश्चन अगर समझ लिए तो इस पे तो हज़ारों क्वेश्चन बन सकते हैं। ये बताइए वन में से अगर कुछ भी घटाएंगे, थोड़ा सा भी घटा देंगे कोई वैल्यू, एच हमारा पॉजिटिव नंबर है, ध्यान दीजिएगा, कभी भी नेगेटिव नहीं होगा, जीरो से बड़ा ही होगा, भले जीरो से थोड़ा सा ही बड़ा होगा लेकिन रहेगा पॉजिटिव। एच का मान कभी minus zero point zero zero one type का नहीं होगा, ठीक है, हमेशा प्लस। स्मॉल पॉजिटिव नंबर, सब बहुत छोटी धनात्मक संख्या है। अगर वन में से कुछ भी घटाएंगे तो ये नंबर क्या होगा बच्चा, वन से छोटा होगा। ये जो x की तरह काम करेगा, यानी जो x है वन माइनस एच, ठीक है, x का मान जब वन से छोटा होगा यानी x लेस देन वन है, तो फंक्शन हमारा five a x minus two है, यानी ये पूरा जो x है यही काम करेगा x की तरह, क्योंकि ये जो फंक्शन है x पर डिपेंडेंट है कि x की वैल्यू क्या है, उसके हिसाब से बिहेवियर करता है, ये, ये और ये, ठीक है। यानी x लेस देन वन है तो फंक्शन हमारा five a x minus two b है। क्लियर हुआ बच्चा, समझ में आ गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो ये हो जाएगा फाइव ए एक्स, एक्स हमारा वन माइनस एच होगा, one minus h plus minus two b है, माइनस टू बी, ठीक है। बस एच टेंड्स टू ज़ीरो है, यहाँ पर रख दीजिए। अब लिमिट रखिए तो फाइनली हमारा आ जाएगा five a minus two b, ठीक है। तो ये आ गया हमारा लेफ्ट हैंड लिमिट। क्लियर हुआ? लेफ्ट हैंड लिमिट क्या आ गई, five a minus two b. इसको समीकरण नंबर दो दे दीजिए। चूंकि फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है एक्स इक्वल टू वन पे, ये हम नहीं करें, सवाल में दिया था, ठीक है। चलिए इतना नोट करिए फटाफट, सभी लोग नोट करें। चलिए इसके आगे सॉल्व करते हैं। चूंकि फंक्शन एक्स इक्वल टू वन पे बच्चा सतत है, कॉन्टिन्यूअस है, तो कुछ नहीं, राइट हैंड लिमिट बराबर हो जाता है लेफ्ट हैंड लिमिट के और बराबर हो जाता है एक्स इक्वल टू वन पे, यानी फंक्शन जिस पर कॉन्टिन्यूटी की बात हो रही है इस पर फंक्शन का मान। राइट हैंड लिमिट क्या है भाई, right hand limit three a plus b है, थ्री ए प्लस बी है। लेफ्ट हैंड लिमिट क्या है बच्चा, five a minus five a minus two b है, और x x equal to one पे जो फंक्शन का मान है वो बच्चा ग्यारह है, ठीक है। क्वेश्चन में इसका भी यूज होगा, ये क्यों दिया है, ठीक है, अब जाके यूज हो रहा है। देखिए ये तीनों चीज़ें आपस में बराबर हैं, थ्री ए प्लस बी बराबर है ग्यारह के और five a minus two b बराबर है ग्यारह के। एक बार फर्स्ट और थर्ड लेंगे, ए और बी में समीकरण बनेगा, सेकंड और थर्ड को बराबर करेंगे तो फिर से ए और बी में समीकरण बनेगा, दो इक्वेशन बन जाएंगे ए और बी में और दोनों को सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। इसीलिए सवाल पूछा जाएगा, इतना आसान नहीं है जितना आप सोच रहे हैं। पहली बात कि आपको कॉन्टिन्यूटी का कॉन्सेप्ट क्लियर है कि नहीं, राइट हैंड लिमिट कैसे निकाला जाता है वो क्लियर है कि नहीं, लेफ्ट हैंड लिमिट निकाला जाता है वो क्लियर है कि नहीं, किसी पॉइंट पे फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है तो ये बात आप जानते हैं कि नहीं, अगर नहीं जानते तो सवाल नहीं लग पाएगा। इसलिए सवाल इंपॉर्टेंट है, ये नहीं कि देखने में खूबसूरत लग रहा है। क्लियर हुआ? सवाल भी खूबसूरत होते हैं भाई। ये फर्स्ट, तो फर्स्ट और थर्ड को बराबर कर दीजिए, three a plus b equal to ग्यारह स्टार इक्वेशन, जैसे जो भी इक्वेशन है, five a minus two b equal to यहाँ पे फिर से ग्यारह, इसको डबल स्टार दे दीजिए, जैसे बस सॉल्व करना है। पाँच का इसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं और तीन का इसमें, पुराना कक्षा आठ वाला तरीका, पाँच नहीं पंद्रह ए प्लस फाइव बी ग्यारह पाँच ए पचपन, तीन का मल्टीप्लाई करेंगे पंद्रह ए माइनस दस बी, ये ग्यारह ग्यारह तीन तैंतीस होगा ना, ठीक है, घटा देते हैं, माइनस प्लस माइनस, जो भी क्वेश्चन करना है पूरा करना है। फाइव बी टेन बी कितना हो जाएगा, पंद्रह बी, ठीक है। अब पचपन में से तैंतीस घटा पाएंगे क्या, पाँच में से तीन जाएगा दो, पाँच में से तीन जाएगा दो, बाईस, ठीक है। तो बी की जो वैल्यू आई है बच्चा बाईस बटा में पंद्रह, ठीक है। एक बार हम देख लेते हैं क्लियर है कि नहीं, कुछ गड़बड़ हुआ है क्या, यहाँ पर ओ तीन दुना के छः होगा ना, ये छः होगा, छः पाँच ग्यारह हो जाएगा, तो बी की वैल्यू तो टू आ जाएगी ना केवल बी की। यही सब मिस्टेक होता है मैथमेटिक्स में। अभी देखिए दस पंद्रह कर दिए थे, बी की वैल्यू टू आ गई। अगर बी की वैल्यू टू आ गई तो समीकरण स्टार में चाहे डबल स्टार में कहीं पर रख दीजिए, बी की वैल्यू टू है, टू रखिए यहाँ पे, टू को उधर ले जाएंगे, ग्यारह में से दो घटाएंगे नौ, और तीन से भाग देंगे तो ए की वैल्यू कितना आ जाएगी, तीन। यही हमारा आंसर है, ठीक है। तो पूरे सवाल के पीछे कॉन्टिन्यूटी का ही हाथ है। कॉन्टिन्यूटी का कॉन्सेप्ट अभी तक नहीं देखे हैं, जाके देखिए, उसका प्लेलिस्ट ऑलरेडी बन चुका है। चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, और कोई कमी हो हमारे में तो प्लीज़ आप ज़रूर बेशक बता सकते हैं उसको। कोई बात कोई कमी है देखिएगा, अगली बार उसे मैं इम्प्रूव कर देता हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। सच्चाई अच्छाई बताने वाले लोग बहुत होते हैं, लेकिन आपको आईना दिखाने वाले लोग बहुत कम हैं, आपकी गलतियों को बताने वाले लोग बहुत कम हैं। आप गलतियां करते जाइए, गर्त में जाइए, डूब जाइए, मर जाइए, लेकिन कोई बता नहीं सकता कि अरे आपसे ये गलती हो रही है, आप इसको सुधारिए, ठीक है। बहुत अच्छी बात होती है इंसान के अंदर गलतियों को बताने वाला इंसान ज़्यादा बेहतर होता है कि तुलना में मीठी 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 उसकी बातें करें, ठीक है। तो आ, होमवर्क, होमवर्क हर हर दिन बच्चा कोई ना कोई कहता है, तो आपके लिए होमवर्क यही है कि प्लेलिस्ट में जाके कॉन्टिन्यूटी का जितना भी सवाल है वो जाके कर लें। पाँच छः क्वेश्चन हमने कराए हुए हैं, आज एक क्वेश्चन हो गया, चार पांच क्वेश्चन और भी हम करा देंगे अच्छे वाले, ठीक है। कल जो सवाल की शुरुआत होगी कॉन्टिन्यूटी से ही होगा, ठीक है। आज के लिए हम इतना ही बस रहने देते हैं। कल जो सवाल शुरू होगा कॉन्टिन्यूटी से होगा, और साथ में एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव और भी लेंगे, एलपीपी का भी क्वेश्चन लेंगे, वेक्टर अलजेब्रा का भी लेंगे जो पाँच नंबर वाले हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें चलती रहेंगी। टोटल कितना क्वेश्चन हो गया तेरह, कल हम आठ नौ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। थोड़ा होली के एक दिन बाद नॉर्मली रहने देते हैं। तो I hope आपका सेशन, आज की बातें, आज का सवाल कैसा लगा प्लीज़ आप ज़रूर कमेंट करके बताइए, और अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूलें। इसके अलावा और कुछ नहीं, ठीक है। बाकी सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा है, तैयारी आपकी सही चल रही है, क्योंकि मुझे पता है कि मैं क्या चीज़ करा रहा हूँ। बहुत अनाप शनाप इधर उधर की चीज़ें नहीं हम कराना चाहते हैं। एक आध क्वेश्चन छूट जाए छूट जाए उसके लिए हम बहुत मरने नहीं जा रहे हैं, ठीक है। लेकिन जो चीज़ें हमने पढ़ा हुआ है, जो चीज़ें हमें क्लियर थी, उसी को क्लियर करना है बार बार, और उस पर सवाल हमें प्रैक्टिस करना है। मॉडल पेपर ही जल्दी हम शुरू करने वाले हैं, एक बार पूरा रिवाइज हो जाए सही से, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही मेरे प्यारे बच्चों, कल मिलेंगे कुछ बेहतरीन क्वेश्चन के साथ। कल ज़रूर शाम को आठ बजे भंडारे में आइएगा, आपका स्वागत है। सेवार्थ आइए, शिक्षार्थ जाइए, शिक्षार्थ आइए, सेवार्थ जाइए, ठीक है। इस बच इस चीज़ को एक बच्चे ने बहुत अच्छा करेक्ट किया था, मैंने जाके देखा तो सरकारी स्कूल में उसका क्या मतलब होता, तो हमने उल्टा बता दिया। तो आज के लिए बस इतना ही मेरे प्यारे बच्चों, बहुत बहुत शुक्रिया।
आप सभी का जय हिंद, जय भारत।